एक गाउं में एक होस्पिटल था उस होस्पिटल में एक डाक्टर रहता था उस डाक्टर के उपर एक भूतिया बंदर का साया था रात के बारा बसते ही वो डाक्टर भूतिया बंदर में बदल जाता था हे भगवान बारा बजने वाला है मुझे अपने आपको एक रूम में बंद करना होगा वरना कुछ अनर्थ हो जाएगा उसके बाद वो डॉक्टर एक रूम में जाता है और रूम का दर्वाजा अंदर से बंद कर देता है और फिर बारा बसते ही वो भूतिया बंदर में बदल जाता है और वो खून का प्यासा रहता है उसे खून चाहिए होता है लेकिन दर्वाजा अंदर से बंद रहता है और उसे पता नहीं होता की कैसे खुलेगा तो वो बाहर निकलने के लिए बहुत ही बेचेन हो जाता है और डरावनी आवाजे निकालने लगता है अरे रामू, मुझे एक पास समझ नहीं आ रही कि इस होस्पीटल में 12 बसते ही ये डरावनी डरावनी आवाजी कहां से आने लगती है भाई मेरे डर के मारे तो हलत खराब हो रही है हाँ यार तुम सही कह रहे हो मैं जिस दिन से इस होस्पीटल में आया हूँ उस दिन से ये आवाजे सुन रहा हूँ उसके बाद अगले दिन सुबह होने पर डॉक्टर दवाई लेकर मरीज के पास आता है डॉक्टर जी नमस्ते कैसे हो आप मैं तो बिलकुल ठीक हूँ तुम कैसे हो और तुम्हारी तब्यत तो ठीक है ना हाँ मेरी तब्यत तो ठीक है लेकिन मुझे एक बाद समझ में नहीं आ रही कि रात के बारह बसते ही ये होस्पीटल से ये डरावनी आवाजे कहां से आने लगती है क्या डरावनी आवाजे अरे नहीं नहीं मुझे लगता है तुम्हें वहम हुआ है ऐसा तब होता है जब दवाई का ओवर्डोज हो जाता है ना तो हमें लगता है कि हमें कुछ सुनाई दे रहा है लेकिन ऐसा नहीं है तो आप घबराईए मत ये बात बोल कर वो डॉक्टर वहाँ से चला जाता है उसके बाद रात होने पर भाई ये डरावनी आवाजे आज फिर सुनाई दे रही है हाँ यार तो क्या करे बताओ चलो हम लोग पता लगाते हैं कि आख्रिये आवाज आ कहा से रही है भाई लेकिन मुझे डर लग रहा है अगर कोई भूतूत मिल गया तो अरे भाई भूतूत नहीं होता मैं हूँ ने तुमारे साथ चलो चलते हैं नहीं भाई मैं नहीं जाऊंगा तुम अकेले जाओ ठीक है डर पोक मैं अकेली जा रहा हूँ उसके बाद रामू उस कमरे में पहुँच जाता है जहां से आवाज आती है और वो खिड़की से देखता है कि भूतिया बंदर उस कमरे में कैद है भूतिया बंदर को देखकर रामू की सिट्टी पिट्टी गुल हो जाती है वो बहुत ज़्यादा डर जाता है अरे मरगे रे ये तो भूतिया बंदर है अरे भागो रे अरे मैं कहां फस गया अरे भागो रे भागो रामू को देखकर भूतिया बंदर बहुत ज़्यादा घुसा हो जाता है और उसका पीछा करने लगता है रामू भागते भागते होस्पीटल से बहुत दूर निकल जाता है और एक जंगल में उसे एक घर दिखाई देता है और रामू उस घर के अंदर चले जाता है अरे बच गये रे आज तो मेरे मरने ही वाला था बच गये भूतिया बंदर भी रामू का पीछा करते करते जंगल में उस घर के पास आ जाता है भूतिया बंदर खिड़की के पास आ जाता है और रामू को बोलता है रामू बाहर निकल जाओ वरना मैं दर्वाजा तोड़ कर अंदर आ गया तो बहुत बुरा होगा प्यार से बुला रहा हूँ चलो बाहर आओ अच्छा ठीक है मैं बाहर आ रहा हूँ और रामू घर के बाहर आ जाता है उसके बाद भूतिया बंदर जैसे रामू को मारने जाता है उसके गले में एक तावीज होता है उसे देख कर वो बहुत ज़्यादा डर जाता है और पीछे हट जाता है अरे भूतिया बंदर तुझे क्या हुआ तु मेरे से पीछे क्यों जा रहा है ए पीछे हट जाओ मेरे पास मत आना अरे तुम्हें क्या हुआ तुम इतना डर हुए क्यों हो अच्छा मेरे तावीज से डर रहे हो तो ये बात है अब देखो मैं क्या करता हूँ उसके बाद रामू भूतिया बंदर के उपर ताविश पहना देता है अरे मूर की इंसान तुने ये क्या किया और भूतिया बंदर जलने लगता है और जल कर मर जाता है और देखते ही देखते डाक्टर के उपर से भूतिया बंदर का साया हट जाता है और डॉक्टर पहले जैसा ठीक हो जाता है तो बच्चो आज के स्टोरी में सिर्फ इतना ही अगर आपको ये स्टोरी अच्छी लगी तो अभी के अभी हमारे इस वीडियो को लाइक करें और हमारे इस वीडियो को अपने सारे दोस्तों के साथ सेयर करें और अगर आप ऐसे ही जादूई कहानिया देखना चाहते हैं तो अभी के अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने के बाद जो ये बेल आइकन है ना इससे जरूर दबाएं इससे ये होगा कि हम जब भी कोई वीडियो डालेंगे तो आपको तुरंद पता चल जाएगा